Good morning. My name is Rajni Devi. I am teacher of Government High Secondary School, Khanna Chhargal. So today's my topic is alphabets and words. तो ये TLM मैंने क्लास फर्स्ट के लिए बनाया है। तो क्लास फर्स्ट के बच्चों को सबसे पहले हम अल्फ़ाबेट्स का कंसेप्ट देंगे इस TLM के ज़रिए। तो जैसे अल्फ़ाबेट्स हम पढ़ेंगे A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. ठीक है, ये हमारा हो गया अल्फ़ाबेट्स। अब हम इसी TLM के जरिए बच्चों को वॉवल्स का भी कंसेप्ट दे सकते हैं और कॉन्सोनेंट्स का भी कंसेप्ट दे सकते हैं। जैसे कि हमारे अल्फ़ाबेट्स में फाइव वॉवल होते हैं और बाकी के ट्वेंटी वन जो हैं वो कॉन्सोनेंट्स होती हैं। ठीक है, अब देखो इसमें हम पहले वॉवल का कंसेप्ट देंगे A E I O N U, ये हमारे आगे पांच वॉवल्स। ठीक है, और बाकी जितने भी हैं B C D F G H, ये हमारे कॉन्सोनेंट्स होती हैं। ठीक है, अब मैंने इसी TLM के साइड पर देखो कुछ लेटर्स लिखी हैं I P O G O X A T O P E N O M A R. अब ये जो मैंने दो दो लेटर्स लिखी हैं इनका कोई मतलब मीनिंग नहीं निकल रहा है ना, ये मीनिंग लेस वर्ड है। ठीक है, लेकिन जब हम इसी कॉन्सोनेंट्स को जब हम इनके साथ मिलाएंगे तो ये हमें एक मीनिंगफुल एक नया वर्ड मिलेगा। जैसे ये ओ जी हम ले लेते हैं। ठीक है, तो जैसे हम डी ओ जी डॉग बन गया, इसी के साथ जब हम एफ लगाएंगे तो एफ ओ जी फॉग बन गया। ठीक है, एच ओ पी हॉप बन गया। ऐसे जब हम करेंगे डी को अगर हम यहाँ लगाएं डी ई एन डेन बन गया, अगर हम वाई को लगाएं वाई ए के यॉक बन गया। ठीक है, तो ऐसे जब हम हर किसी के साथ जैसे हम यहाँ आ जाएं सी ए आर कार बन गया। ठीक है, तो इससे क्या होगा हमें नए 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 जो है वो वर्ड मिलते जाएंगे। ठीक है, तो ये था मेरा TLM class first के लिए। Thank you.